नमस्कार, मेरा नाम है विशाल भारद्वाज और आप देख रहे हैं The HD News. प्रधानमंत्री मोदी के इकहत्तरवें जन्मदिन के अवसर पे भारतीय जनता पार्टी द्वारा 20 दिनों का सेवा एवं संपर्क अभियान चलाया जा रहा है, जिसके तहत आज भारतीय जनता पार्टी के युवा मोर्चा द्वारा आज भाजपा पार्टी कार्यालय में रक्तदान शिविर का आयोजन किया गया, जिसमें Bihar सरकार के स्वास्थ्य मंत्री मंगल पांडे ने विधिवत रूप से इसकी शुरुआत की। वहीं रक्तदान के बाद MissContinental रह चुकी श्वेता झा, जो भारतीय जनता पार्टी युवा मोर्चा की कार्यकर्ता भी हैं, उन्होंने हमसे बातचीत की और बातचीत में उन्होंने बताया कि मैं सभी से अपील करूंगी कि सभी को रक्तदान करना चाहिए और मुझे काफ़ी अच्छा लग रहा है कि हमने अपने यशस्वी प्रधानमंत्री मोदी के जन्मदिन पे, जन्मदिन के अवसर पे रक्तदान किया। वहीं मंत्री नितिन नवीन, जो Bihar सरकार में पथ निर्माण मंत्री है, वो भी वहां पहुंचे और जिन्होंने भी रक्तदान किया है उनसे बातचीत की। वहीं भ्रमण के दौरान उन्होंने हमसे खास बातचीत में बताया कि प्रधानमंत्री मोदी के जन्मदिन के अवसर पे ये रक्तदान शिविर का आयोजन किया गया है युवा मोर्चा द्वारा और यह बहुत ही अच्छी पहल है। वहीं जिस तरीके से Bihar को विशेष राज्य का दर्जा देने की बात कह रहे हैं विजेंद्र यादव, जो Bihar सरकार में ऊर्जा मंत्री है, उस पर उन्होंने कहा कि Bihar को और तमाम अन्य राज्यों को प्रधानमंत्री स्पेशल एड दे रहे हैं, विशेष सहायता दे रहे हैं, इसलिए हमें विशेष राज्य के दर्जे की ज़रूरत नहीं है। और क्या कुछ कह रहे हैं Bihar सरकार के मंत्री नितिन नवीन, आइए हम आपको सुनाते हैं।
ये युवा मोर्चा के तरफ से लगाया गया है और उसको माननीय मंत्री मंगल पांडे जी और सभी लोगों ने शुरुआत किया। युवा मोर्चा ने रक्तदान महादान के इस कार्यक्रम को लिया है। माननीय प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी का जो सेवा और समर्पण कार्यक्रम चल रहा है उसके तहत ये पूरा कार्यक्रम हुआ है।
कल विपक्ष का Bharat Bandh था सर।
उससे क्या फर्क पड़ता है? विपक्ष के जो नेता हैं वही मैदान छोड़ के भागे हुए थे, तो वैसे विपक्ष के बंद का क्या होना है जो जिसका नेता ही मैदान छोड़ दिया हो।
विजेंद्र यादव कह रहे हैं सर कि हम थक चुके हैं सर, विशेष राज्य का दर्जा मांगते मांगते हम थक चुके हैं, विजेंद्र यादव कह रहे हैं।
हाँ, उसकी जरूरत नहीं है ना। अब तो विशेष दर्जे से अधिक विशेष सहायता दी जा रही है Bihar को और देश के हर राज्यों को अग्रणी बनाने में माननीय प्रधानमंत्री जी लगातार काम कर रहे हैं। और आज आयुष्मान भारत से लेकर 80 करोड़ परिवारों को सहायता देना हो, हर चीज़ की योजनाओं का लाभ मिल रहा है सभी राज्यों को। तो अब Bihar आत्मनिर्भर बनने की ओर बढ़ रहा है। अब हम मांगने वाला नहीं, हम देने वाला बनेंगे।
तो आपने सुना कि किस तरीके से Bihar सरकार के मंत्री जो हैं नितिन नवीन, उन्होंने विपक्ष पे भी निशाना साधा और कहा कि विपक्ष के जो नेता हैं वो ही मोर्चा छोड़कर चले जा रहे हैं, तो वो Bharat Bandh कैसा Bharat Bandh जिसमें विपक्ष के नेता ही नहीं है। वहीं जो MissContinental है और भारतीय जनता पार्टी युवा मोर्चा की कार्यकर्ता भी हैं, उन्होंने भी कहा कि हमें रक्तदान करते हुए काफ़ी अच्छा महसूस हो रहा है। और क्या कुछ कह रही हैं MissContinental जो रह चुकी हैं और भारतीय जनता पार्टी युवा मोर्चा की कार्यकर्ता श्वेता झा, ये भी आप सुनिए।
बहुत अच्छा लग रहा है, रक्तदान शिविर लगा है। रेड क्रॉस सोसाइटी को हम ये रक्तदान कर रहे हैं। हम यशस्वी प्रधानमंत्री जी के इकहत्तरवें जन्मदिन को मना रहे हैं और इतने शुभ काम में मैं आप सभी का सहयोग चाहती हूँ। मैं भी यहाँ पे रक्तदान करने आई हूँ। मैं मिसेस इंडिया कॉन्टिनेंट ये चाहती हूँ कि सभी लोग इस अभियान में बढ़ चढ़ के भाग लें और जब एक महिला होकर रक्तदान कर सकती हैं तो आप हर एक पुरुष और हर एक महिला रक्तदान कर सकती है। युवा मोर्चा का भी धन्यवाद करना चाहूँगी जिन्होंने इतने महान कार्य के लिए शिविर का आयोजन किया। जी।
तो आपने सुना कि किस तरीके से अपनी खुशी जाहिर कर रही हैं जो भारतीय जनता पार्टी युवा मोर्चा की कार्यकर्ता हैं और मिस कॉन्टिनेंटल श्वेता झा। ऐसे ही तमाम खबरों के लिए बने रहें the HD news के साथ और देखते रहें the HD news.